नमस्कार दोस्तों, आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है YouTube channel MS Advisor में। और दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग 26 april 2020 के जो भी इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस बनते हैं वो सारे क्वेश्चंस यहाँ पे करेंगे। और जितने भी सारे क्वेश्चंस करेंगे उसके जो भी यहाँ पे एक्स्ट्रा फैक्ट बनेगा उसे भी हम लोग यहाँ पे देखेंगे। और दोस्तों, अगर आपने पिछले वीडियो को नहीं देखा है जहाँ की मैंने आपको 25 अप्रैल के जो भी इंपॉर्टेंट current affairs क्वेश्चन बनते थे उन सारे क्वेश्चंस को कराया है, अगर आपने उसे नहीं देखा है तो उस वीडियो को भी आप देख लें। और इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें ताकि आपके दोस्तों तक भी ये वीडियो पहुंच सके और वो भी अपने तैयारी को अच्छे तरीके से कर सकें। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज यहाँ पे क्या क्वेश्चंस रखे गए हैं। इसमें अगर देखें तो पहला क्वेश्चन दिया गया है, विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन डी, यानी कि 25 अप्रैल को हम लोग विश्व मलेरिया दिवस के रूप में मनाते हैं। और दोस्तों, इस बार विश्व मलेरिया दिवस का थीम था zero malaria starts with me. तो ये आप याद रखिएगा क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस बार इसका थीम था zero malaria starts with me, तो ये इसका थीम था, इसे आप जरूर याद रखिएगा क्योंकि एग्जामिनेशन में जो है थीम अक्सर पूछ जाते हैं। तो विश्व मलेरिया दिवस के रूप में हम लोग 25 अप्रैल को मनाते हैं और इसकी शुरुआत 2007 में हुई थी, यानी कि पहली बार 25 अप्रैल 2007 में मलेरिया दिवस के रूप में मनाया गया था। फिर अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर दो यहाँ पे दिया गया है, भारत की सबसे बड़ी आईटी कंपनी टीसीएस किस देश में पहला पूर्ण डिजिटल बैंक लॉन्च करेगी? तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन ए, यानी कि इजराइल में। तो जो भी यहाँ पे टीसीएस कंपनी है वो इजराइल में अपना पहला जो है पूर्ण डिजिटल बैंक लॉन्च करेगी और ये पूरा प्रोसेस जो है 2021 में कंप्लीट होगा। तो इजराइल के गवर्नमेंट के द्वारा जो है टीसीएस को परमिशन मिल गया है और ये 2021 में कंप्लीट हो जाएगा। तो अभी अगर देखें तो टीसीएस के जो भी चेयरमैन हैं वो नटराजन चंद्रशेखरन वहाँ के अभी चेयरमैन हैं, यानी कि टीसीएस के चेयरमैन कौन है? नटराजन चंद्रशेखरन। और अगर इजराइल के बारे में बात करें तो इजराइल का जो कैपिटल है वो है जेरूसलम। इजराइल का कैपिटल कहाँ पे है? जेरूसलम। और वहाँ पे जो करेंसी चलती है वो इजराइल सेकेल चलता है और वहाँ के अभी पीएम है बेंजामिन नेतन्याहू, तो ये वहाँ के पीएम है। तो ये सारा कुछ आपको जो है फैक्ट यहाँ पे याद रखना है। फिर अगला क्वेश्चन देखें, यानी क्वेश्चन नंबर तीन देखें तो यहाँ पे दिया गया है, वह राज्य सरकार जिसने corona virus के मद्देनजर सिगरेट, बीड़ी, गुटखा, ई सिगरेट समेत सभी तंबाकू पदार्थों के उपयोग और बिक्री पर रोक लगा दी है। तो कौन सा स्टेट है जो जितने भी तंबाकू पदार्थ हैं उसके बिक्री और उसके उपयोग पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया है? तो उसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन सी, यानी कि झारखंड सरकार के द्वारा जो भी बीड़ी, सिगरेट या फिर जो भी तंबाकू पदार्थ था उस पर पूरी तरह से यहाँ पे बैन लगा दिया गया है। तो दोस्तों, आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि झारखंड के सीएम अभी कौन है, तो वो है हेमंत सोरेन जो है वहाँ के सीएम है, और वहाँ के गवर्नर जो है वो है द्रौपदी मुर्मू। तो द्रौपदी मुर्मू वहाँ की गवर्नर है और वहाँ के सीएम है हेमंत सोरेन। तो ये आपको झारखंड के बारे में याद रखना है।
फिर अगला क्वेश्चन देखें, यानी क्वेश्चन नंबर चार जो यहाँ पे दिया गया है, प्रख्यात थिएटर पर्सनालिटी उषा गांगुली का हाल ही में निधन हो गया, वह किस थिएटर ग्रुप के संस्थापक थी? तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन ए, यानी कि रंगकर्मी जो थिएटर ग्रुप था उसके वो संस्थापक थी। और दोस्तों ये क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, क्योंकि 1976 में जो है इन्होंने रंगकर्मी थिएटर ग्रुप का स्थापना किया था और इनके द्वारा जो है काफ़ी सारे जो मूवी होते हैं उसको डायरेक्ट भी किया गया था। और इनका जन्म जो है 1945 ईस्वी में हुआ था और ये कलकत्ता के हिंदी रंगमंच का जो है एकलौता थिएटर था। तो इसीलिए आप इसको अच्छे तरीके से याद रखें। तो इसका सही आंसर होगा रंगकर्मी। तो उषा गांगुली के द्वारा जो है रंगकर्मी थिएटर का स्थापना किया गया था। फिर अगला क्वेश्चन देखें, यानी क्वेश्चन नंबर पांच जो यहाँ पे दिया गया है, अमेरिका के किस शहर में दो पालतू बिल्लियां corona virus पॉजिटिव मिली है? तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन बी, यानी कि न्यूयॉर्क में। तो न्यूयॉर्क में जो है दो पालतू बिल्लियां जो है वो भी कोरोना पॉजिटिव मिली है। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि अमेरिका का जो राजधानी है वो वाशिंगटन डीसी है और वहाँ पे जो करेंसी चलता है वो अमेरिकन डॉलर चलता है। तो ये दो बातें आपको अमेरिका के बारे में याद रखना है। फिर अगला क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन नंबर छः यहाँ पे दिए गए हैं, किस संस्थान ने वास करो मोबाइल ऐप विकसित किया है? तो इसका सही आंसर होगा ट्रिपल आईटी दिल्ली। तो ये देखिए ये आईआईटी दिल्ली नहीं है, ये ट्रिपल आईटी दिल्ली है, जिसका कि फुल फॉर्म होता है Indraprastha institute of information technology. तो यहाँ पे आपको आईआईटी से कंफ्यूज नहीं होना है, इसका सही आंसर होगा ट्रिपल आईटी दिल्ली, जिसका कि फुल फॉर्म होता है Indraprastha institute of information technology. तो इसके द्वारा वास करो मोबाइल ऐप को विकसित किया गया है, जिसमें कि अगर आप देखेंगे तो covid-19 के बारे में जो है काफ़ी सारी उसमें जानकारियां दी गई है, जैसे कि सोशल डिस्टेंसिंग के बारे में या फिर किस तरह से हाथ को साफ करना है अच्छे तरीके से, इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी दी गई है। फिर अगला क्वेश्चन देखें, यानी क्वेश्चन नंबर सात जो यहाँ पे दिया गया है, केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने ई लर्निंग सामग्री योगदान के लिए नई दिल्ली के किस कार्यक्रम की शुरुआत की है? यानी कि नई दिल्ली से किस कार्यक्रम की शुरुआत की है? तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन ए, यानी कि विद्यादान 2.0। तो इसका शुरुआत जो है नई दिल्ली से किया गया है। तो इसमें आपको याद रखना है कि केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री जो है वो कौन है? तो वो है डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक। तो ये है केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री। तो इनके द्वारा ई लर्निंग सामग्री योगदान के लिए विद्यादान 2.0 लॉन्च किया गया है। इसमें अगर आप भी चाहते हैं कुछ लेक्चर बना के देना या फिर या फिर कुछ पढ़ाई लिखाई से रिलेटेड जो है कुछ पीडीएफ बना के देना, तो वो सारा कुछ जो है आप विद्यादान 2.0 पे जाके जो है वहाँ पे आप सबमिट कर सकते हैं और इस तरह से जो भी आप वहाँ पे पढ़ाना चाहते हैं आप पढ़ा सकते हैं। ये इसलिए किया गया है ताकि लॉकडाउन के दौरान जो है जो भी स्टूडेंट हैं उसे पढ़ाई में कोई कठिनाई नहीं हो, या फिर जो भी अभी घर पे बैठ के पढ़ाई कर रहे हैं उनके स्टडी कंटेंट में जो है कुछ भी कमी ना हो। तो इसलिए यहाँ पे विद्यादान 2.0 को लॉन्च किया गया है। फिर अगला क्वेश्चन देखें, यानी क्वेश्चन नंबर आठ जो यहाँ पे दिया गया है, रिलायंस जियो ने अपनी 9.99 प्रतिशत हिस्सेदारी किस कंपनी को 5.7 बिलियन डॉलर में बेची है? तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन बी, यानी कि फेसबुक को रिलायंस जियो ने अपना 9.99 प्रतिशत जो हिस्सेदारी था वो 5.7 बिलियन डॉलर में बेच दिया है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि फेसबुक के जो भी सीईओ हैं वो है मार्क जकरबर्ग हैं और जो भी रिलायंस के सीईओ और एमडी हैं वो है मुकेश धीरूभाई अंबानी। तो ये दो चीज़ें आपको यहाँ से याद रखनी है। फिर अगला क्वेश्चन देखें, यानी क्वेश्चन नंबर नौ जो यहाँ पे दिया गया है, विश्व बैडमिंटन संघ यानी कि बी डब्ल्यू एफ के I am badminton जागरूक अभियान के लिए किस भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी को एम्बेसडर चुना गया है? तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन ए, यानी कि पीवी सिंधु को I am badminton जागरूकता अभियान के लिए चुना गया है। तो इसका ब्रांड एम्बेसडर के रूप में इसे यहाँ पे चुना गया है। तो यहाँ पे दोस्तों बी डब्ल्यू एफ का जो फुल फॉर्म होता है वो है badminton world federation, badminton world federation ये इसका जो है फुल फॉर्म होता है। और इसका हेडक्वार्टर की बात करें कुआलालंपुर मलेशिया में, कुआलालंपुर मलेशिया में इसका हेडक्वार्टर है। और इसका सीईओ की बात करें तो इसका सीईओ जो है I N मैकलबे जो है इस, इसके अभी सीईओ हैं। तो ये सारा कुछ आपको यहाँ पे डब्ल्यू बी एफ यानी कि विश्व बैडमिंटन संघ के बारे में याद रखना है। फिर अगला क्वेश्चन देखें, यानी क्वेश्चन नंबर दस जो यहाँ पे दिया गया है, जम्मू कश्मीर का पहला corona virus मुक्त जिला कौन सा बना? तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन सी, यानी कि पुलवामा जिला जो है जम्मू कश्मीर का पहला कोरोना मुक्त जिला बन गया है। तो ये दोस्तों जम्मू कश्मीर से रिलेटेड जो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जम्मू कश्मीर जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जम्मू कश्मीर को अभी जो है यूटी यहाँ पे बना दिया गया है और जम्मू कश्मीर के फर्स्ट जो लेफ्टिनेंट गवर्नर यानी कि एलजी जो बने हैं वो बने हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। कौन बने हैं? गिरीश चंद्र मुर्मू जो है जम्मू कश्मीर के फर्स्ट एलजी बने हैं। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और जम्मू कश्मीर का पहला वो कौन सा जिला है जो कि कोरोना मुक्त बना है? तो वो है पुलवामा जिला। ये दो चीज़ें आपको यहाँ से याद रखनी है। फिर अगला क्वेश्चन देखें तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह यहाँ पे दिया गया है, हाल ही में सीमा सड़क संगठन ने रावी नदी पर एक नया पुल कहाँ बनवाया है? तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन ए, यानी कि पंजाब में जो है रावी नदी के ऊपर एक नया पुल बनवाया गया है। तो यहाँ पे दोस्तों पंजाब के बारे में आपको याद रखना है कि यहाँ के कौन सीएम है और यहाँ के गवर्नर कौन है। तो अभी जो यहाँ के सीएम हैं वो कैप्टन अमरिंदर सिंह यहाँ के सीएम हैं और वीपी सिंह जो है यहाँ के गवर्नर हैं। तो ये दो चीज़ें आपको पंजाब के बारे में याद रखना है। फिर अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर बारह यहाँ पे दिया गया है, किस राज्य सरकार ने एक टोल फ्री नंबर तथा मोबाइल ऐप के साथ आप्त मित्र नामक हेल्पलाइन शुरू किया है? तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन डी, यानी कि कर्नाटका के द्वारा जो है ये चीज़ें यहाँ पे mobile toll free mobile number और मोबाइल ऐप को शुरू किया गया है। दोस्तों ये जो ऐप यहाँ पे शुरू किया गया है ये covid-19 को देखते हुए, ताकि उसमें जो भी टेलीमेडिसिन या फिर कुछ भी जो है टेस्टिंग उपचार के बारे में जानकारी या फिर किसी भी तरह का आपको परामर्श चाहिए तो उसके थ्रू जो है आप वहाँ से जानकारी ले सकते हैं, आप वहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। फिर अगला क्वेश्चन देखें तो क्वेश्चन नंबर तेरह यहाँ पे दिया गया है, हाल ही में भारत ने किस देश को तेईस टन आवश्यक दवाइयां भेजी है? तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन ए, यानी कि नेपाल को भारत ने तेईस टन आवश्यक दवाइयां भेजी है। तो नेपाल के बारे में आपको याद रखना है कि वहाँ के अभी पीएम कौन है। वहाँ के पीएम है अभी केपी शर्मा ओली। केपी शर्मा ओली वहाँ के पीएम है। केपी शर्मा ओली वहाँ के पीएम है। और कैपिटल जो होता है वहाँ का, यानी कि नेपाल का जो कैपिटल है वो काठमांडू है। और वहाँ पे करेंसी जो चलती है वो नेपाली रूपी वहाँ पे करेंसी चलता है। तो ये तीन चीज़ें आपको नेपाल के बारे में याद रखना है। फिर अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखें तो क्वेश्चन नंबर चौदह जो यहाँ पे दिया गया है, किस राज्य सरकार ने चरणबद्ध तरीके से प्रवासी श्रमिकों को वापस लाने का फैसला किया है? तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन डी, यानी कि उत्तर प्रदेश सरकार ने। तो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जो भी वहाँ के मजदूर या फिर जो भी छात्र बाहर रह रहे थे तो उन सबों को स्टेट में लाने का फैसला किया है। उत्तर प्रदेश के बारे में दो चीज़ें याद रखनी है कि वहाँ के सीएम कौन है और वहाँ के गवर्नर कौन है। तो दोस्तों वहाँ के जो भी सीएम है आप सभी जानते हैं कि योगी आदित्यनाथ वहाँ के सीएम हैं और वहाँ के जो गवर्नर हैं वो आनंदीबेन पटेल वहाँ के गवर्नर हैं। तो ये दो चीज़ें आपको उत्तर प्रदेश के बारे में याद रखना है। फिर अगला क्वेश्चन देखें तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह जो यहाँ पे दिया गया है, किस देश ने एफडीआई पर अतिरिक्त प्रतिबंध लगाने के लिए भारत की निंदा की और कहा डब्ल्यूएचओ व्यापार नियमों के खिलाफ है? तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन ए, यानी कि चीन। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारत के द्वारा जो भी एफडीआई का पहले रूल और रेगुलेशन था उसको यहाँ पे बदलाव कर दिया है, तो इसके कारण चीन के द्वारा यहाँ पे निंदा किया गया है। और दोस्तों ये इसलिए किया गया है क्योंकि आप सभी जानते हैं कि चीन की जो भी यहाँ पे हुआवेई कंपनी है वो एचडीएफसी का 1.01% का जो भी शेयर था वो खरीद लिया था। तो इसके बाद भारत सरकार ने एफडीआई में जो भी उसके रूल एंड रेगुलेशन थे उसमें यहाँ पे बदलाव कर दिया है कि कोई भी अगर फॉरेनर इंडिया के किसी कंपनी का शेयर खरीदना चाहता है तो उसके लिए सबसे पहले जो भी यहाँ पे सरकारी अधिकारी हैं यानी कि गवर्नमेंट के द्वारा जो है उनको परमिशन लेना होगा, उसके बाद ही वो यहाँ पे शेयर खरीद सकते हैं। तो इस तरह के यहाँ पे एफडीआई के कुछ नियम में बदलाव किया गया है जिसका कि यहाँ पे चीन के द्वारा निंदा किया गया है। ये दोस्तों आज के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस थे। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा वो आप नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। और दोस्तों इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जो भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप है, फेसबुक ग्रुप है या इंस्टाग्राम ग्रुप है, वहाँ पर इस वीडियो को जरूर शेयर कर दें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें ताकि आप अगले वीडियो के साथ बने रहें। उसके बाद एक नोटिफिकेशन का बेल आएगा, उसे आप जरूर क्लिक करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। और दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद।